पंदरा साल लंबे अंतरास्ट्री क्रिकेट का आपका करियर है और दिसंबर 2018 में आपने पॉलिटिक्स में एंट्री कर दी तो आपकी नजर में बहतर क्या है पॉलिटिक्स ये क्रिकेट आप पहले ही बहुत मुश्किल सवाल पूछ लिए गुगली डाल दीए देखें मैं गईना कि प्रोफेशन से तो क्रिकेटर हूँ क्योंकि मैंने क्रिकेट में जादा लंबा इस समय बिताया लेकिन कहीं अगर दिल से अगर आप पूछें पॉलिटिक्स मैंने इसलिए जोइन करी थी और यह मैंने पहले भी बोला है बहुत यह सवाल मुझसे पूछा गया है कि मैंने पॉलिटिक्स क्यों जोइन करी उस थरीके से आप जमीन पर उतरके अगर देश को आगे लेके जाने के आप में हिम्मत है तो वो एक कारण था कि मैंने पॉलिटिक्स जोइन करी थी क्योंकि जो मेरा भाव देश के प्रती है वो मैं दिखाना चाहता था लोगों को और मैं काम करके दिखाना चाहता था ऐसे नहीं कि इसी कमरे में बैठ के या फिर कोई ट्वीट करके या अपने फॉलोर्स बढ़ा के ये अपने एक दिल्चस बात बोली लेकिन अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो दिल्ली का तापपान तो बहुत बढ़ा हुआ है और उसका असर हमें राजनीती में भी दिख र बात किये गए थे वह वादे मैंने नहीं किये थे वह और उन रिकॉर्ड हैं इसमें कुछ छुपा नहीं है कि सौ स्कूल कॉलेज हॉस्पिडल दिल्ली को लंडन पारिस न्यू यॉयॉक पता नहीं क्या क्या वादे किये गए थे आप मुझे बताईए आप कहते हैं कि दिल मैं बहुत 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 बार आमानी पारी इसको बोलेंगी बी ह। कि मेरी मदर ने भी उनको वोड दिया था मेरी मदर को भी यह लगता था कि शायद एक ऐसा व्यक्ति आ रहा है जिसने जो प्रॉमिस किया है वो फुल्फिल करेंगे तो अब आपके मदर के कहती है जो दिल्ली के जंता कहती है इस देश को आगे लेके कही नहीं जाएगी ना दिल्ली को आगे लेके जाएगी क्रेडिट का मतलब आपने एक चीज़ बना दी ना तो लोगों को उसकी तारीफ करने चीज़ आप अपने मूँ खोल खोल के उसकी तारीफ करेंगे ऐसा आप लोगोंने क्या कर दिया है कि वो भावुक हो गए है वो क्लिप देख लेते हैं अडियो प्ले करिए ज़रा इसा जी जी हलका एंबियंस सुन सकते हैं जिसमें केजरिवाल की आखों में आसू है ऐसा क्या कर दिया आप लोगों ने उनको रोना पड़ा काशी इसी तरीके से रोते जब इन्होंने मेरे अगेंस्ट आलिकेशन लगाई थी जब मैं अपना एलेक्शन क्यामपेइन में जब मै आए ही आया था और आप सब जानते होंगे किस तरीके की आलिकेशन लगाई थी और जो एजुकेशन मिनिस्टर है आज दिली की उन्हें नहीं नहीं आलोगेशन लगाई थी कि मैंने कोई पैंफ्रेट फेरा आया था आतिशी मार लेना और उससे दो महीने पहले मुझे पवाटी गौ एक साइस पॉलेसी आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, दिली की जंता भी जानती है और इस देश की जंता भी जानती है लेकिन अर्विंद के जिर्वाब तो कहते हैं कट्टर इमांदार है मनीश सोडिया भगत सिंग है मनीश सोडिया देखो मैं आपको बताता हूं एकसाइस पॉलिसी एकजाट के है यहाँ पर यूथ भी बैठ है एकसाइस पॉलिसी लेके आने का मतलब सिर्फ यह था कि 2% से 12% कमिशन बढ़ाने का सिर्फ मकसद यह था कि आप पैसे कमाके पंजाब में गोवा में बाकी स्टेट में लेक्शन लड़ सको अगर आप इतने ही साफ सुतरे थे अगर आप इतने ही भगत सिंग जी को अपना अदर्श मानते हो तो फिर वो एकसाइस पॉलिसी वापस क्यों ली गई हमने तो सिर्फ एक सवाल पूछा था कहीं अगर सच ह होता है तो उस चीज़ को वापस नहीं लिया जाता ना आपने एकसाइस पॉलिसी वापस ली आपके दो मिनिस्टर जेल में बैठें है और अगर अभी तक बेल नहीं मिल रही है और अभी तक पैसा कमाए है तो फिर जगा आपकी सिर्फ तिहार जेल में ही है अर्विन केजरी वाले ने अपने घर में 45 करोड उपर खर्च करें और फिर कहा गया कि यह सब बीजेपी जो है यह मैनुफेक्चर्ड आरोप लगा रही है क्या कहना चाहते हैं सचाई आप ही बता दीजी अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी इंसानियत या फिर इमोशन है दिली के प्रति और इस देश के प्रति तो आप यह कह सकते थे आपका एक basic अगर आपके emotions हैं तो आप खुद खड़े होके कह सकते थे यह जो renovation है यह आप चार साल बाद भी कर सकते हैं अभी जो पैसा लग रहा है चाहिए वो एक करोड रुपय हो आप पीडेवलोडी वेगारा ने जबरदस्ति कर दिया हो कोई चीज जबरदस्ती होती है मेरे घर में कोई जबरदस्ति घुचके रेनोवेशन तो करा नी सकता मेरे बंगले में तो आज तो कोई renovation नी हुई आप जाके देख सकते हैं मेरे बंगले में किस तरीकी की renovation हुई है आप तो देश-विदेश घुमें हैं कभी आट लग का पड़दा दिखा है आपने मतलब मैं जानना चाता हूं आप से आप international cricket के लिए बहुत अच्छी जगा पे भी रुके होंगे मतलब कभी देखा आट लाग का पड़दा खुल जा सिम्सिम टाइप का दर्वाजा देखे यह अपने आपको आम आदमी पार्टी कहते थे आम आदमी कहते थे अपने आपको यह याद रखना बहुत जरूरी है यह जब राजनीती में आये थे तो इन्होंने यह भी वादे किये थे कि ना हम घर लेंगे गाड़ी लेंगे ना बंगला लेंगे यह वोही लोग हैं सच्चाई है कि दिल्ली उनके ले सिर्फ एक मिल्किंग काउ की तरह हैं पहले यह तो अब नेतागिरी की बात थी अब थोड़ी क्रिकेट गिरी की बात कर लेते हैं आप IPL की लखनाउ सूपर जाइंट्स के मेंटोर हैं क्या आप मानते हैं कि IPL ने क्रिकेट की तकदीर और तस्वीर को दोनों को बदला है जी हाँ बिल्कुल एक क्रिकेटर का टेनियर सिर्फ 35 या 36 साल तक कही होता है हम बॉलिवूड की तरह हैं या फिर पॉलिटेशिन की तरह नहीं है जो 80-90 साल तक काम करते हैं जो 70-70 साल तक आक्टिंग करते हैं 35 साल की उमर में सिरफ 15 ही लोग इंडिया के लिए खेलते हैं बाकी लाखों बच्चे, हजारों बच्चे खेलते हैं क्रिकेट तो उनके लिए फानाशल सेक्यूरिटी कितनी इंपॉर्टन है उनको भी अपना घर, परिवार, माबाब को देखना है आईपियल ने वो प्लाटफॉर्म, वो फानाशल सेक्यूरिटी उन बच्चों को दी है तियोरी होती है कि इंडिया की परफॉर्मेंस इफेक्ट हो जाती है जब दो महीने आईपियल खेलते हैं उसका असर टीम इंडिया की परफॉर्मेंस पर पढ़ता है हम इंडिविज्वल्स को अपनी टीम से बड़ा मानते हैं बाकी देशों में चाहिए इंगलंड, औस्टेलिया, न्यूजिलिंड में टीम बढ़ी है, इंडिविज्वल बढ़ा नहीं है और ये जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं न, इंडियन क्रिकेट के ब्रॉड्कास्टर से लेके, बीडिया से लेके, सब से लेके अरिटिमेटली, अनफॉचुनेटली, ये एक पी आर एजिंसी बनके रहे गए हैं ब्रॉड्कास्टर नहीं हैं सिरफ तीन लोगों को पूरा दिन दिखाएंगे आपने पचास रन बनाए, मैंने पचास रन बनाए पूरा दिन अगर आप मुझे दिखाएंगे तो सारी जनता को यह लगेगा, मैं ही स्टार हूँ आपको क्या बोला जाएगा कि आप बड़े अंडर रेटेट खिलाडी हैं अंडर रेटेट कौन बनाता है अंडर रेटेट प्रोडकास्टर ही तो बनाता है सोशल मीडिया ही तो बनाती है एक्सपर्ट ही तो बनाता है अगर मैं मेरे बारे में पूरा दिन बोला जाए और आपके बारे में आपकी प्रफॉर्मेंस के बारे में इसने नहीं जीते क्योंकि हम इंडिविजुल के साथ इतना जादा अपसेस्ट हैं जो मच अवेटेट सवाल है मैं उस पर आऊंगा थोड़ी देर के अंदर लेकिन आपकी अगला सेग्मेंट है उसमें आपको छे किनारियों की तस्वीर दिखाऊंगा और आप से जानने की को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वह अपना सर ग्राउंडेट रखेंगे अपने आपको ग्राउंडेट रखेंगे तो उनके पास अबिलिटी है कि वह आगे जाके इंडिया खेल सकते हैं शुमन गिल आने वाले दिनों में गौतम गंभीर बन सकते हैं नहीं आप शुमन गिल को कुछ भी बनने की जुरूत नहीं है उनको शुमन गिल ही बनने की जुरूत है और मैं कभी भी यह नहीं मानता है यह सवाल पहले भी हमाने टाइम पर भी पूछा जाता था कि क्या यह अगले युवराद सिंग बन सकते हैं, क्या ये अगले जहीर खान बन सकते हैं, किसी को कुछ बनने की जरूत नहीं है, आप सिरफ अपने आपको जो आपको आप वही बन जाए, वो बहुत बड़ी शीज़ है, चलिए अगली अगली तीन तस्वीर आगी है, रितुराज गाई कच्छ बताना चाहिए? 200 बनाए 300 बनाए वन डे क्रिकेट में 200 बनाए विजे हजारे में तो यह जो आईपियल में किया है यह सिरफ आइसिंग ऑन दे केक था इसले यह शासवी जैसवाल को तीनों इनफाक्ट फॉर्माट में होना चाहिए चलिए मेरा अगला सवाल यह है कि एक तो ऑफिशल ट्रोलिंग होती है एक अनफिशल ट्रोलिंग होती है ऑफिशल ट्रोलिंग मैं बोलता हूं जिसमें हम देखते हैं कई बड़े बड़े लोग ट्रोल करते हैं किसी व्यक्ती को मैं हमने लेटर्स देखा नवीनुलहक को ट्र आने वाले समय में अगर इस देश में जो सबसे सबसे बड़ा कारण बनेगा यूथ का डिप्रेशन का वो है सोशल मीडिया अगर यूथ डिप्रेशन में जाएगा तो वो सोशल मीडिया है और कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा वो चीज सच नहीं है जो खरीदी जा सके आप ट्रोल्स खरीज सकते हैं आप फॉलोर्स खरीज सकते हैं आप बोट्स खरीज सकते हैं तो जो चीज बिकाऊ होती है वो सच कैसे हो सकती है सोशल मीडिया पे अगर आप रहना चाहते हैं आप रहिए मैं मना नहीं कर रहा कि आप सोशल मीडिया पर मत रहिए लेकिन सोशल मीडिया को अपनी जिंदिगी का पार्ट मत बनाईए आपको बुरा लगा है जब शुबमन गिल की सिस्टर को ट्रोल किया गया जब नवीनुल हक के साथ ही हुआ देखें, I feel bad for everyone नोट उनली शुबमन गिल, नोट उनली नवीनुल हक, for everyone जो ट्रोल कराते हैं उनके लिए और जो ट्रोल होते हैं उनके लिए भी क्योंकि जो ट्रोल करवाते हैं वो भी एक दिन ट्रोल होंगे मैं पैसे खर्च करके बहुत बार यह सवाल मुझसे पूछा गया है अमीज जी और यह बहुत वैलिट सवाल है, इसले शाहिए मैं थोड़ा वक्त लूँगा कि आप क्यों नहीं सोशल मीडिया पर पैसे खर्च करते हैं और लोगों को ट्रोल कराते हैं या लोगों के लिए नेरेटिव क्रिएट करते हैं और शायद मैं बहुत लोगों से जादा पैसे खर्च कर सकता हूँ जो लोग इस तरीके से पैसे खर्च करते हैं ट्रोल करवाने के लिए तूसरे की इमेज खराब करने के लिए मैं कर सकता हूँ लेकिन मैंने अपनी जिंदगी सच पे जीने क्या प्रॉमिस किये हम पाँच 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 प आपके फादर किस तरीके के व्यक्ति थे तो उनको खड़ा होके ये बोलने में हिम्मत उनीचे कि वो रोज 5,000 लोगों को खाना खिलाते थे 5,000 लोगों को ट्रोल नहीं कराते थे अगर आपके पास पैसे जादा है तो आप ट्रोल मत कराईए लोगों को खाना खिला दीजिये लेकिन एक समस्या बड़ी है और इन सब की भी होगी और व्यूर्स है हमारे उस पार टेलिविजिन स्क्रीन पे देख रहे हैं जो करोड़ो दर्चक न्यूज 18 के माद्यम से आपको देखेंगे उनकी भी होगी ये समस्या कि आजकर रील का जमाना है हर आदमी वह 40-50 सेकेंड में सब कुछ कर लिना चाता है वह 40-50 सेकेंड में गौतम घंभीर बनना चाता है वह 40-50 सेकड में अक्षिये कुबर बनना चाता है ऐसे कैसे हो जाएगा in fact, मेरी बेटिया मुझे बोलती है कि आप डांस कर सकते हो, मैंने गा नहीं मैंने ना डांस किया ना रील बनाई आप देख लो, मतलब जो भी मेरा अकाउंट होगा आप जाके इंस्टाग्राम पिया जांपर भी तो जो रील बनाते हैं, उनके लिए क्या करते हैं मतलब मैं ये बोलो, ये तो यंग है हम तो कई स्टार्स को देखते हैं, कई क्रिकटर्स को देखते हैं जो रील सा ही अपना जीवन चला रहे है देखें, मैंने जैसे बोला था, मैंने बहुत important message दे दिए, आप social media पे रही है मेरी बात मत सुनिए कि मैं क्या चाता हूँ आप किस तरीके से social media को देखते हैं, वो जरूरी है क्योंकि addiction किसी भी चीज़ की बहुत बुरी है चाहिए वो addiction किसी भी चीज़ की चलिए अब मैं एक ऐसे सवाल पर आता हूँ जो शायद आपसे कई बार off the record पूछा गया होगा लेकिन पहली बार ये on record मैं पूछ रहा हूँ आपसे एक मई की रात जगा थी लखनव का इकाना स्टेडियम IPL मैच था, लखनव सुपर जाइंट्स और RCB का उस मैच के बाद ऐसा क्या हुआ था कि उसकी चर्चा अभी तक और शायद कितने और महीनों तक होती रही लेकिन मेरी cricket field में बहुत लड़ाईयां हुई है ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाईयां नहीं हुई है लेकिन मैंने हमेशा उस लड़ाई को या argument को cricket field तक ही सीमत रखा है दो लोगों के बीच में argument हुआ और वो cricket field तक ही रहना चाहिए उसके बाहर नहीं जाना चाहिए बहुत लोगों ने बहुत चीज़े बोली बहुत लोगों ने TRP के लिए बहुत चीज़े डिमांड भी करी कि आप interview कर लिजिए आप clarify कर लिजिए जो चीज़ दो व्यक्तियों के बीच में हुई है उसको clarify करने की कोई जरूत नहीं है और वो cricket के field में हुई है मैदान के बीच में हुई है off the field नहीं हुई शायद अगर off the field भी होती या भार भी होती तो उसको अब लड़ाई कहते हैं heat of the moment दो व्यक्ति अपनी टीम के लिए respectively जीतना चाहते हैं और दोनों के पास right है जीतने का लेकिन अगर आप बताना चाहे हुआ क्या था उस राद देखे मैं सिरफ इसको इतना elaborate करूँगा और इससे जादा नहीं करूँगा कि जो मैंने किया वो मैं इसको बिल्कुल endorse करता हूँ क्योंकि मैं उस व्यक्ति के लिए करा था जो उस मैच में बिल्कुल ठीक था अगर मुझे लगता था कि नवीन हुलहक ने कुछ गलत नहीं किया था तो वो मेरा फर्द बनता था कि उस व्यक्ति के साथ खड़ा होना और वो मैं आकरी दम तक खड़ा हूंगा चाहे वो नवीन उलहक हो चाहे आपर आप में से कोई भी होगा अगर मुझे लगता है कि आप ठीक हो तो मैं आपके साथ खड़ा हूंगा और यही मुझे सिखाया गया है और यह मैं हमेशा करूँग它 और इसी तरीके से पर जिन्दगी जीता हूं। बहुत लोगों ने बहुत चीजे बोली कि नवीन उल्हक को सपोर्ट करे हैं, अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं करे हैं। कोई मेरा और दूसरे का प्लेयर नहीं था। अगर मेरी टीम का प्लेयर भी गलत होता है, तो मैं उसके साथ कभी भी नहीं खड़ा होता। अगर मुझे लगता था कि वो ठीक थे, तो मेरा पूरा फर्ज बंदा था। आपने स्टैंड लिया। और यह सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत सारे लोगों ने मीडिया में भी बहुत कुछ बोला, मैं डिटेलिंग में नहीं आऊंगा, लेकिन विराट कोली और गौतम गंभी और ने दिया था, लोग कह रहे हैं देखा हुआ है हमने, देखे मैं नॉमली अपने रिष्टे एक्स्प्लेइन नहीं करता है, यह सवाल मुझसे ना, MS धोनी के लिए भी पूछा जाता था कि आपको MS धोनी का क्या रिष्ट है, जो रिष्टा मेरा MS धोनी का है, वही रिष जीतना चाहते हैं और मैं भी जीतना चाहता हूँ, और वो लड़ाई मैदान तक ही रहनी चाहिए, मैं आज भी उन सारे खिलाड़ीों की इज़त करता हूँ, जिनके साथ मैं खेला हूँ, चाहिए वो एक मैच खेले हूँ, चाहिए वो 100 मैच खेला हूँ, क्योंकि अपने देश के लिए एक मैच खिलना मुझे पता ही कि कितनी मेहनत लगती है चुब आप अपने देश मतलब वो नाम जो कि भारते क्रिकेट के मतलब बुलंद सितारे हैं गौतम गंभीर मतलब तो कभी खाने को लेकर कोई चर्चा होती थी कि हमने सुना कि युवराद सिंग खाने का ओडर अपने इसाब से करते थे मतलब कुछ आगर आप बताना चाहें तो में भी बहुत था साथ में ये वरेंदर सेवांग ने ओन रिकोर्ड बोल ने कि एक महीने हम सौथ आफ्रिका थे टी टी विरल्लक के लिए और शार एक महीने मैं और सेवांग नी कथे लांच और डिनर कीा था और हमने एक ही और य़ादर किया सेम खाना एक महीना है अब तो कुछ और मंगवाता है आज आज बहुत अब जादा शौकीन होंगे क्योंकि मैं उनके साथ कई बार कॉमेंटरी करता हूं तो वह कमेंटरी स्टूडियों में भी वह खाना मंगवाते हैं बाहर से वह केक्स मंगाते हैं तो इर्फान पठान को बहुत शौकिन है मैंने सुना है वो एक दिन बिर्यानी खा रहे थे और क्रिकेट मैच था बॉलिंग करनी थी शायद सचिन तंद्रुकर ने उनको काफी गूर के देखा कि इतना तुम कैसे खा रहे हो नहीं वो खा सकते था और उसके बाद उसी तरीके से गेन बाजी भी कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और पार्टी का शौकीन कौन था वो सवाल का जब अपनी दिया आपने देखें मैं नहीं था कौन बहुताईए युवराज सिंग था अर्भजं सिंग था जहीर खान बहुत बहुत खिलाडी है will पिख और बात तो डूर तक जाएगी और युवराद सिंग को कैंसर हो गया था लेकिन वह तब भी खेलते रहे थे इसलिए युवराद सिंग होने के बाद व्यक्ति खेलता रहा और मैंने मैं युवराद सिंग के साथ अंडर 16 से लेके इंडिया तक खेला हूं अंडर 16 वो पंजाब के लिए खेलते थे मैं दिल्ली के लिए खेलता था वो अंडर 19 इकटे के लिए फिर अगेंस्ट खेले मैंने उससे जादा टालेंटेट खेलाडी आज तक मुझे नहीं पता आगे क्या होगा आज तक अभी तक हिंदोस्तान में पैदा होता हुआ नहीं देखा बहुत अनफॉर्चनेट थे कि वह सोवाटाइस मैश नहीं खेल पाई क्योंकि वह उस एरा में खेला था जब विरिंदर सेवाग मैं राह और वह तोड़ते वह खुद नहीं जानते और आपने जहां तक सवाल किया मैंने वह देखा था किस तरीके से वह सफर कर रहे थे 2011 में उसके बावजूद इस तरीके की उनकी प्रफॉर्मेंस रही है वह हमेशा ही कहते हैं कि मैंने वर्ल्ड कप जिताया लेकिन मेरा मानना य पिर उनफॉचुनेट है कि हम बात करते हैं जब 2007 वर्ल कप की तो किस जवरात सिंह का नाम ने लेते हम 2011 की बात करते हैं वर्ल काप की तो हम जवरात सिंह का नाम ने लेते क्यों नहीं लेते gesehen 27 ओर कि यह आपको पता है कि 2007 और 11 वर्ड कप किस ने जिता है हम सब को बार बार यह बोला गिये कोई एक इंडिविजुल ने नहीं जिता है और पूरी टीम ही जिताती है कोई बड़ा टौनमेंट एक विक्ति नहीं जिता पाता अगर जिता पाता तो आज भारत शचत पांच यह द पर हम सब जानते हैं इन में से एक भी व्यक्ति से पुछे कि मोहिंदर अमर्नाथ कि आपने कितनी बार तस्वीर देखी है मोहिंदर अमर्नाथ जी कि क्या प्रफॉर्मसी वर्ड का फाइनल में आपने सिरफ कोई कुछ कहना चाहिए ट्रौफी उठाते वे देखा है ना कप कपिल देव जी वो ट्रौफी उठा रहे हैं मोहिंदर अमर्नाथ जी की भी दिखा दीजिए दो नो सेमी फाइनल में मैंनोद मैश थे निए अज इस बाद्यम चे हम तस्वीर भी दिखा रहे हैं मोहिंदर अमर्नाथ की और में ऑन रिकॉट करने जाता हूं और 1983 में कपिल देव और मोहिंदर नाथ तो 2011 में सचेंत अंदुलकर और गौतम गंभीर ते और युवराज सिंग थे ये लोग थे सब थे आजकल कुछ क्रिकेटर्स विग्यापन में पान मसाले की आड कर रहे हैं पान मसाला बेच रहे हैं इसमें सीनियर खिलाड़ी भी है इसमें आपके साथ खेले वे खिलाड़ी भी हैं क्यों ऐसी अविशक्ता क्यों पढ़ गई Disgusting and Disappointing आप कहरें Disgusting and Disappointing क्यों Disgusting इसलिए क्यों मैंने अपने जीवन में कभी ये नहीं सोचा था कि कोई खिलाड़ी एक पान मसाला की आड करेगा और Disappointing इसलिए क्योंकि मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ और कहता रहूंगा कि अपने role model कोई भी ओ, आप अपने नाम से नहीं पहचाने जाते हैं, आप अपने कामों से पहचाने जाते हैं, करोडों युवाओं को देख रहे होंगे, और पैसा इतना इंपोर्टन नहीं है, कि आप किसी पान मसाले की याड करेंगे, बहुत और तरीके हैं पैसा कमानेगे, और करने की हिम्मत होनी चाहिए, और मैं अपने आपको कोई उस शेली में नहीं लेके जाना चाहता है, 2018 में, जब मैंने step-down किया था, डेली कापिटल्स की काप्टन सी से, तो मैंने 3 करोड रुपे छोड़े थे, और वो 3 करोड रुपे मैं ले सकता था, लेकिन मैंने इसलिए क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूँ, I should only get what I deserve, not what I want, आप पान मसाला की आड़ कर रहे हैं, अमीज जी आप बताइए, अक्षे कुमार ने आड़ करी, फिल्म स्टार आड़ करते हैं, तो हम इतना उनके बारे में उनको क्रिट साइज करें, तो हम इतना उनके बारे में उनको आप देश भक्ती की बात करते हैं, आप नाशनलिजम की बात करते हैं, आप इंडिया फर्स की बात करते हैं, आप देश को महान बोलते हैं, आप भी तो करोडो लाखुल बच्चों की रोल मॉडल हैं, क्या सीख रहे होंगे वो बच्चे, कल अगर 21 साल का बच्चा है, चोड़ने की हिम्मत... तो आपसे थो दोस्ता है, फोन ठाके नहीं बोलताके क्यों कराब ले? देखिए, वो बहुत Personal है, वो बहुत personal decision है और एक व्यक्ती, कि सबसे बड़ी शक्ती होती है छोड़ने की हिम्मत कि आप में वो शक्ति है कि आप कोई चीज छोड़ सकें लेना तो सब कुछ हर चीज चाहता है शाहिद मैं भी चाहता हूँगा कि मुझे सब कुछ मिल जाए लेकिन बहुत कम ऐसे व्यक्ति होते हैं जो छोड़ने की हिम्मत रखें कि अपने फादर को प्रॉमेस किया था कि मैं कभी भी गुटके की या फिर कभी भी पानमसाले की आड़नी करूँगा बीस करोड़ पर छोड़े ना तब ही वो रोल मॉडल है और वो ऐसे ही रोल मॉडल चाहिए वाकई यह जो विशे है यह बड़ा इंपॉर्टन था इसलिए मैंने इसलिए और आपने बहुत अच्छा क्योंकि में को नहीं लगता कि कोई और मीडिया ने कभी भी यह इस बारे में किसी से कोई सवाल पूछा होगा क्योंकि यह सवाल इसलिए पूछता है जरूरी है कि और वो दोनों भी लेजंड है और मुझे उमीद है कि निश्चित तोर पर वो भी इसको सुनेंगे लेकिन अगला सवाल जो मेरा वो है यह की हम क्रिकेट को लेकर बहुत सारी बाते करते हैं लेकिन एक खिलाडी के तौर पर क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में मैच होना चाहिए नहीं होना चाहिए जब तक और इसके बारे में में को बहुत क्रिटिसाइज किया गया और मैं हमेशा मानता हूँ कि कोई क्रिकेट माच कोई भी इवेंट हमारे जवानों की जिन्दगी से बड़ा नहीं है कोई भी कोई भी इवेंट और यह रियालिटी है इसी तरीके का इवेंट चाहिए वो तो आपने जैसे ही बोला उदर भारत माता की जय के नारे आ गए यही पब्लिक सेंटिमेंट है देखे आप भारत माता की जय की जगए अगर आप भारत माता को जय करेंगे न आपको भारत माता की जै बोलने की जरूत नहीं पड़ेगी, भारत माता को जै करना मतलब यहाँ पर लड़किया भी बैठी है, जो यहाँ पर लड़के बैठे हैं, अगर आप इनकी इज़त करना सीखेंगे, वह असली भारत माता को जै होगी. तो जी, इंडिया पाकिस्तान का मैच या फिर कोई भी स्पोर्टिंग इवेंट इसले नहीं होना चाहिए, जब तक ये क्रॉस पॉर्डर टेरिरिजम खतम नहीं होता, और फिर आप मुझसे अगला सवाल ये पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान को इंडिया से वर्ल कॉप खेलन और बहुत बहुत बार अभी जब भारत अगर पाकिस्तान इंडिया आती है वर्ल काप खेलने के लिए तो फिर ये बोला जाएगा कि देखिए जी फिर से भारत खेलना शुरू हो गया, वर्ल काप और ICC इवेंट्स ICC कंट्रोल करता है, बाइलाटरल सिरीज दो बोर्ट्स कंट्रोल करते हैं, तो जहां BCCI का सवाल है, BCCI ने अपना स्टान बिल्कुल क्लिया कर दिया है कि बाइलाटरल टॉर्नमेंट्स नहीं होंगे, ICC इवेंट्स में BCCI का किसी तरीके का कोई रोल नहीं होता, तो जब ये सोशल मीडिया पे या बाकी जगाओं पे बोला जात है, अगर आप नहीं आओंगे, तो हम भी नहीं आएंगे, उनकी मर्जी है, PCB के हैसित कैसी है, वैसे, देखे मैं PCB के बारे में नहीं जानता, और अल्टिमेटल अगर किसी से भी आप सवाल पूछेंगे, तो सिरफ भारत ने नहीं बोला, in fact, श्री लंका ने मना कर दिया, अफगानिस्तान ने मना कर दिया, कि हम भारत के साथ हैं, अगर आप न्यूट्रल वेन्यू पे खिलने के लिए राज हैं, एक सवाल पाकिस्तान के टीम आपको बहुत मिस्स करती है, उन्हें बोला, पकिन भी पाकिस्तान के खिलाफ मैच उता था, हम तो गौतम गंबीर और ये जूट है, मुझ से जाधा लड़ाई तो वो लड़ते थे, क्योंकि दिखाई मेरी लड़ाई जाती थी, क्योंकि टी आरपी जाधा मिलती थी, मुझ से जाधा लड़ाईयां तो इर्फान पठान ने लड़ी हैं अच्छा आप बोलते क्या थे उनको मतलब, अगर बताराई ये सच आप इर्फान पठान को किसे दिन स्चोर पे बोला लड़ाई तो अफरीदी से हुई आपकी, अफरीदी से हुई लड़ाई लेकिन इर्फान पठान की तो मुझे लगता है पांच य अच्छे खिलाडियों से हो रखी है लड़ाई लेकिन वो दिखाई नहीं जाती थी, मेरी लड़ाईयां दिखाई जाती है वो ही फरक है सरफ अच्छे एक बार, आपको मतलब बोला जाता था कि पाकिस्तान के मैश में आप एंग्री मैन बन जाते हैं उसा कुछ नहीं है, मैंने इनफाक्ट मेरी शें वाट्सन से भी लड़ाई वी है और ये वो पता है मुझे गुसा नाक पर रहता है आपकी ये अइसा गुसा नाक पर नहीं रहता कि आप जीदने के लिए खेलते हैं और जीतने के बाद कभी मेरी off the field किसी से लड़ाई नहीं हुई यह शेहन वाटसन की लड़ाई की उतनी चर्चा नहीं होती जितनी पाकिस्तान कहते है एक गंबीर काफी है क्योंकि मीडिया को टी आर पी मिलती है ना उससे मीडिया को टी आर पी मिलती है और कोई कारण नहीं है अब मैं बॉलिवूड और क्रिकेट पर आता हूँ हमने बॉलिवूड और क्रिकेट की बड़ी जोड़ी देखी है इसको आप कैसे मानते हैं और क्या आपका जुकाव कभी बॉलिवूड के साथ नहीं रहा नहीं मैं बहुत खुश हूँ अपनी जिंदगी में और दूसरी चीज़ एक देखे बहुत परसनल अल्टिमेटी बहुत परसनल डिसेजिन्स हैं और देखे जिन भी लोगों का आपने नाम लिया सब खुश रहने चाहिए मेरी यही बगवान से परातना है कि वो खुश रहे और अगर वो खुश हैं उससे बहतर कोई भी चीज नहीं हो सकती तो कभी आपका जुगाब नहीं रहा कभी बॉलिवुड से कभी आप जाते हूं आते हूं कुछ देखे ना मैं पाटी करता हूं जी ना मैंने आज तक आलकोहल टेस्ट करी ना मैंने आज तक सिगरेट को छुआ ना मैंने आज तक चाहे पी ना मैंने आज तक कॉफी पी चाहे कॉफी भी नी पीते हैं आप पूछ सकते हैं किसी से तो क्या पीते हैं फिरा पानी और ये आप ये आप किसी भी खिलाडी से भी पूछ सकते हैं कि उन्होंने कभी ना मैंने चाहे टेस्ट करी नो कॉफी तो खुश हो अपनी जिंदगी में क्योंकि मेरे पास बहुत अच्छी फैमिली है, दो बची है, मेरी वाइफ, मेरे मादर फादर, खुश है ना बहुत जरूरी है. रील आप बनाते नहीं, चाय आप पीते नहीं, कॉफी आप पीते नहीं, पाटी आप करते नहीं, यह बहुत बोरिंग हुँ मैं, यह युवाओं को आप बोलेंगे कि एक हफता यह रिजीम फॉलो करने लाज जाएंगे. जी, अब इनसे भी हम सवाल लेंगे, आप से भी सवाल लेंगे, लेकि दुबारा राजनीती पर आते हैं, पॉलिटिक्स पर आते हैं, इस देश में नहीं संसत बनी, आप भी वहाँ थे, मैं भी वहाँ था, लेकिन जो पॉलिटिक्स उसको लेके हुई, और जिस तरह की बॉयकाट करने के लाबा, संसत बना है, वो ऐसा तो है नहीं कि आप बॉयकाट करें तो आप वहाँ पर जाके बैठेंगे नहीं, जब सेशन होगा, आप वहाँ पर जाके आग्यू भी करेंगे, आप वहाँ जाके आलेकेशन भी लगाएंगे, जी, कोई चीज एक देश के लिए इतनी बड़ी चीज बन रही है, आप जाके वहाँ पर बैखिये, आप जाके वहाँ पर हिस्सा बनी है, इतनी बड़ी सेलिब्रेशन का, आप बात कर रहे हैं, मैं 2024 की बात करता हूँ, 2024 में मोधी वर्सेज ओल होता हुआ हम देख रहे हैं, अरविंद केज़िवाल से लेकर, देतीश कुमार, राहुल गांदी, सब शायद एक मंच पर आएंगे, मोधी को हराने के लिए, और जब आप भी सांसत का अगला चुनाव लड़ेंगे, तो आपके सामने भी हो सकता है, कंबाइन ओपोजिशन आए, हाओ डियू सी इट, मोधी वर्सेज ओल, सामने वाला एक हो, जब सामने वाले बीस वार आप अकेले खड़े हो, तो वो लड़ाई में मज़ा है, अगर वो लड़ाई आप जीत सकते हो, उससे बेटर लड़ेंगे, कोई बात नहीं, पूरे दम से लड़ेंगे, सच्चाई के साल लड़ेंगे, इमानदारी के साल वो भी करते हैं, पूलेटिकल काम की तारीफ, लेकिन आपी की पार्टी के एक विदायक है, वो आप पर सवाल उठाते हैं, उन्होंने ग्रेमंत्री को चिट्थी लिख दी, सी बी आए, इसे जांच कराई जाए जाए, देखे, ऐसा नहीं है कि मेरे काम की तारीफ क्रिटिक करते हैं, और मेरे काम की तारीफ, मेरे कामों को कृटिसाइज भी बहुत लोग करते हैं, मेरे पोलिटिकल करियर को अभी तक बहुत क्रिटिसाइज किया गिया, और आम आदमी पार्टी तो करेगी लाज़मी है हो हर तरीके से, पर बीजेपी का विदायक क्यों कर रहा है, बीजेपी का विधायक कर रहा है क्योंकि वो बीजेपी के विधायक मुझे नहीं पता क्या कारण है क्योंकि वो ऐसे विधायक यहां बिलीफ करना कि हम 15 साल बाद, नहीं 23 या 24 साल बाद वो सीट जीते थे और वहाँ पर मेरे फादर का पिछले 35 साल से ओफिस था गांधी नगर उससे पहले 15 साल वहाँ पर लवली जी विधायक रहे कांग्रेस से और मैंने 103 बुखार में रोड शो किया था गली गली गया था क्योंकि मुझे लगता था कि जहां का मैं MP हूँ मेरे फादर का माँ पर आफिस है पिछले 45 साल से वहाँ पर हमारा विधायक होना चीए और ये विधायक आम आदमी पार्टी से आये थे ऐसा नहीं है कि ये बीजेपी में थे आम आदमी पार्टी से ये इंपोर्ट किये गए थे इसके बावजुद अगर आप अच्छे काम को रोकेंगे अगर आप ग्रह मंत्री जी को लेटर लिखेंगे या फिर आप सीबिया इंक्वारी करवाएंगे मुझे किसी कुड़ेगर को अपने नाम करने की जुरूत नहीं है उपर वाले ने मुझे इतना दिया है कि मैं बहुत सक्षम हूँ अब आखरी राउंड है और यह जो राउंड है यह तस्वीरों वाला राउंड है इसमें हम कुछ तस्वीरे दिखाएंगे और पहले राउंड की तस्वीरे आती है पहली तस्वीर आ रही है पहले राउंड की तस्वीर आ रही है ये देखते हैं कौन सी है राहुल गांदी क्या कहना चाहते है आप इनके बारे में देखे मैं बहुत जादा जानता नहीं है इसने में को किसी भी व्यक्ति के बारे में परसनली बोलना अच्छा नहीं लगता लेकिन सिर्फ मैं इतना ही क पर गया था इंग्लेंड और उस टाइम में 17 या 18 साल का था 17 साल का हूंगा और यह चीज़ बोली गए थी जब मैं फ्लाइट ले रहा था शैगो मेरी पहली या दूसरी पहली बार में यूके गया था जी कोई भी आप से भार कोई सवाल पूछे तो हमेशा अपने देश के पर हो देखे मैं इसले नहीं वो मेरा अलग प्रोफेशन था मैं उस टाइम पर क्रिकेटर था यह नेता है आपके बहुत आप पसंद करते हैं अर्विंद केजरिवार मेगा लुमेनियाक यह कहना चाहते आपके इसका मतलब भी समझा देता हूं जी एक लाइन एक लाइन त तो अपने से उपर किसी और को नहीं देख सकते अगली अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है गौतम गंभीर और विराट को ली यह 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 शायद वही तस्वीर है जिसमें आपने अपना मैन अप दे मैच शायद दे दिया था लॉड ओ रिस्पेक्ट वाट इस वह गुगली राउंड है आपकी राए में कोली और गांगुली में से जादा एग्रेसिव क्याप्टन कौन था मैं ना जादा गुली के अंडर खेला नहीं मैं गांगुली के अंडर खेला तो बड़ा मुश्किल है इस सवाल का जवाब देना आप मैं से उनके बारे में पूछी कि मैं सबसे अग्रेसिव कप्तान किसके अंडर खेला था मैं उसका जवाब शायद देगा किसके अंडर अ कोई भी नहीं अगला सवाल है सिसोधिया और मनी सिसोधिया और सतेन जैन में से जादा कट्टर इमानदार कौन है गुगली राउंड है इसका नाम ही गुगली राउंड है देगे इसका जवाल तो मुझे तेहार में जाना पड़ेगा तब देपाऊंगा और आपका कोई विचार नहीं है अगला राउंड जो है वो है गर्ल्स वर्सेज गंभीर और कुछ लड़किया है वो सवाल पूछ राचाती है क्या सवाल है आपके पूछ सकती है एक-एक करके मेरा क्वेश्चन है कि आपकी कौन सी फेवरेट एक्टर से तीन ऑप्शिंस है मेरे पास हां जी तो पहली है दिपिका पड़कून और दूसरी है अनुष्का शर्मा और तीसरी है परनीती चोपड़ा तो कौन सी फेवरेट आपकी अब बताईए बहुत जादा मूवी पिका और अनुष्का में से को अगर मेरे को अगर अभी याद आए तो परिनीती चोपड़ा विकॉस केसरी में उनकी बहुत अच्छी आक्टिक थी जी एक और सवाल है जी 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 पूछे सवाल क्या है सार मेरा सवाल आपसे ये है कि जब आपकी वाइफ नताश्रमाम आपसे नाराज हो जाती है तो आप उन्हें कैसे मनाते हैं मैं कैसे मनाता हूं? मैं अचली मनाता नहीं हूं. मैं अपने अप ठीज हो जाती है, मैं को मनानी की आदत ही नहीं, honestly. और वो बहुत जादा नराज होती ही है. तो बहुत, that's why मैं जब बोला अमीज जी को, कि मैं बहुत खुश हूं जिस तरीके की मेरी फैमिली है, क्योंकि अगर में को बहुत जादा मनाना पड़ता है, यह टाच हूट. अभी तक तो यही आगे कुछ नहीं पता कि 11 साल हो गए हैं, तो हम शोर अभी तक इतना कोई जादा मनानी की जरूत पड़ी है. कभी गाना वाना भी निगाया उनके लिए. ना गाया, ना ना चा, ना मनाया. ना मनाया. चलिए, एक और सवाल. सर, आपकी शादी में सबसे पहले किसने किसको प्रपोस किया था? आप बताईए. आप तो मुझे कहते थे कि यह जाला बड़ी बांसर थे, जो मैं अभी आउई-पियल में खेल के आया हूँ, उससे बढ़िये, बताईए. नताशा ने. नताशा ने पुझे आप इनकी वाइफ ने प्रपोस्ट किया था. चलिए, आप लोगोंने कई सारे सवाल पूछे आप, यहां पर एक कई लोग हैं, जो कुछ ख्वाइश भी रखते हैं, वही, क्या है आपकी ख्वाइश? सर, हमारी ख्वाइश है कि हम बजपन से क्रिकेट खेलते हैं और आपको देख रहा हैं, लेकिन मेरा एक तमन्ना है कि सर, मैं गिन फेकू और आप कोई 6 या कोई बांडरी मारें. बांडरी मारें, स्टूडियम में हमारी लाइट टुडवाएंगे आप, मेरी गंबीर साब आपसे गुजारिश है, बांडरी मत बारिएगा, डिफेंस कर दीजेगा, आई आई आई, तो बैटर बॉल भी आ गया है, तालिया, मैं फील्डर बन जाओंगा मुझे लगता है, क्या नाम है आपका, अंकित तिवारी, तो हंकित तिवारी, मैं कमेंटर बन जाता हूँ, तो हंकित तिवारी गौतम गंभीर को बॉल लाणने जारे है, हमें जогरो हैंब बॉल करना भी मेरी जगा आप कमेंटरी करना भी वोल्ड का पाने वाला है ठीक है चलिए मुझे कोई मुझे देगा तो मैं जरूरूर ट्राय करूंगा आपका बहुत-बहुत शुक्रिया गौतम गंबीर हमारे साथ आने के लिए बात करने के लिए और तिवारी जी आपका भी लेकिन आज का मैन अफ दमया चकर कोई है तो वो गौतम गंबीर है